हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका टीम सर में। बात करने वाले हैं अपना आज के लिए जो मैच रहने वाला है fourth ODI England versus Australia के बीच में, जहां कहानी तीसरे ओडीआई में खत्म हो सकती थी। अब बारी आ चुकी है फोर्थ ओडीआई की, क्योंकि देखो सीरीज भाई ऑस्ट्रेलिया नहीं जीती है अभी तक। उन्होंने पहले दो मैचेस जीते, बट तीसरा जो था वो इंग्लैंड ने जीत लिया। यहाँ से बहुत बढ़िया तरीके से हैरी ब्रूक ने सेंचुरी मार दी, बाकी विकेट्स वगैरह भी निकाल दिए बॉलर्स ने। तो फिर आप फोर्थ ओडीआई में आज के लिए क्या ऑस्ट्रेलिया सीरीज जीत जाएगी या फिर इंग्लैंड एक और यहाँ से अच्छा मैच विन कर सकती है, तो क्या रहेगी सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस। तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ साथ आखिर तक देखने का एक फ़ायदा आपके लिए और रहेगा वो क्या कि भाई आपको मैं एक ऐसे ज़बरदस्त ऑफर के बारे में बताने वाला हूँ जहाँ पर आप एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, पूरे पाँच पाँच टीम जो है वो फ्री में लगा सकते हो और बहुत बड़े बड़े प्राइसेस जो है वो जीत सकते हो। अब क्या प्राइस है और क्या कैसे सब चीज़ें करेंगे डिस्कस, तो वीडियो को आखिर तक देखोगे तो तभी पता चलेगा, ठीक है। और साथ साथ फ़ायदा तो आपको पता है, पूरा आखिर तक देखोगे तो सारी इन्फॉर्मेशन तो मिलेगी, जिससे एक बहुत बढ़िया टीम और बना पाओगे। तो बस बिल्कुल नहीं करना है, फटाफट से एक काम और करो कि लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब अगर जिन्होंने नहीं किया वो कर लो। बाकी डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक है, वो भी ज़रूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी वो भी है। वहाँ पर भी काफ़ी सारे जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स वगैरह है वो सब चीज़ें आती हैं, ठीक है। बात करें देखो अपने मैच की, तो यहाँ से भाई पाँच बजे रहेगी इस मैच की डेडलाइन। चौथा ओडीआई लॉर्ड्स में खेला जाएगा, लॉर्ड्स तक बात पहुंच गई है। आ, बाकी देखो इस ग्राउंड पर हो चुके हैं 69 मैचेस, 33 बैटिंग फर्स्ट ने जीते हैं, 33 बैटिंग सेकंड ने जीते हैं, तीन मैच यहाँ पर जो है वो टाई रह चुके हैं। और बात करें अगर एवरेज स्कोर की तो वो थोड़ा कम रहता है यहाँ पर, यहाँ पर विकेट ज़्यादा गिरते हैं, एक ये बहुत बड़े मैं बोलूँगा कि चीज़ यहाँ से रहती है। आ, देखो स्कोर की बात करें 69 मैचेस में अब तक 200 से नीचे जो है वो 14 टाइम्स है और 200 टू 249 यहाँ पर बहुत स्कोर बनता है, 23 टाइम्स है। Two fifty to two ninety nine twenty two times है, 300 से ऊपर भी जाता है। ऐसा नहीं कि भाई इम्पॉसिबल टास्क है 300 से ऊपर बनाना यहाँ पर, नहीं, बट बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है, ये चीज़ हम बोल सकते हैं। बाकी देखो विकेट्स की बात करें, आप हर मैच में देखोगे विकेट बहुत गिर रहे हैं। 18 विकेट कुल मिला के इस मैच में गिरे, 20 विकेट, 20 विकेट, 19 विकेट। मतलब ऐसा है ही नहीं कि बारह, तेरह, चौदह विकेट में काम चल जा रहा हो, तो विकेट यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गिरते हैं। तो दोनों इनिंग के जो बॉलर्स हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं। स्कोर की बात करें 241 for 8, 247 for 10, 246 all out, और यहाँ पर 311 भाई बन गया था। बट सेकंड टीम के जो हालात थे वो सेम ही रहे थे। सेकंड टीम आप देखोगे पिछले चारों मैचेस 2019 के वर्ल्ड तक चले गए हैं, वर्ल्ड कप के फाइनल तक, वहाँ भी जो है वो टीम ऑल आउट ही हुई थी सेकंड वाली। अब बाकी अगर बात की जाए यहाँ से विकेट्स की, तो फिर अपने जो स्पिनर्स हैं ना वो बहुत बढ़िया करते हुए दिखते हैं, सॉरी पेसर्स अपने बहुत बढ़िया करते हुए दिखते हैं, माफ करना। पेसर्स के 8 विकेट, 14 विकेट, 16 विकेट और यहाँ से देन अगेन 16 विकेट्स है। और एक और चीज़ बता दूं, ये जो आप देख रहे हो यहाँ पर 9 विकेट है, यहाँ पर 6 विकेट है। आ, कुल मिला के ना इन दोनों मैचेस में स्पिनर्स ने अच्छा किया था, बट ओवरऑल अगर मैं देखा जाए तो यहाँ पर पेसर्स ही ज़्यादा बढ़िया करते हैं। यहाँ पर भी वो काम है कि भाई ऐसा नहीं कि बस 2-3 स्पिनर ने बॉल डाली थी दोनों तीनों को एक एक दो दो तीन तीन विकेट मिल गए थे, वो नहीं था, सिर्फ एक ही बॉलर इन दोनों मैचेस में था जो स्पिनर ने बहुत बढ़िया किया था। बाकी तो भाई यहाँ पर पेसर्स अच्छा करते हैं, तो आई थिंक आज के लिए पेसर्स को कहीं ना कहीं एक सीवीसी के तौर पर भी देख सकते हैं। बाकी देखो विकेट्स के मामले में 27 विकेट फर्स्ट इनिंग में, 27 विकेट सेकंड में। स्पिन की बात की जाए पहले इनिंग में 10, सेकंड में 9 विकेट है। आते हैं जरा प्लेइंग इलेवन ऑस्ट्रेलिया की तरफ से क्या रह सकती है। अब पिछले मैच में इन्होंने कुछ चेंजेस किए थे, लाइक ट्रेविस हेड नहीं खेला, जैम्पा नहीं खेला, ठीक है, मिचेल स्टार्क वगैरह, तो हो सकता है इस मैच में आपको सबकी वापसी वापस से होती हुई दिख जाएगी। क्यों? क्योंकि इंपॉर्टेंट मैच अब ये बन गया, क्योंकि अगर ये वाला भी इंग्लैंड जीत लेती है तो फिर वो आखिरी जो ओडीआई है उस पर बात आ जाएगी फिर, क्योंकि सीरीज हो जाएगी 2-2 से बराबर, तो इस वजह से तो कहीं ना कहीं वापस से भाई वापसी हो सकती है ट्रेविस हेड की भी, एडम जैम्पा की भी, इन सब खिलाड़ियों की। आ, बाकी ट्रेविस हेड आपको पता है फॉर्म ठीक है तो डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। Matthew Short bowling plus batting दोनों कर रहा है, बट मेन चीज़ ये है ना कि बॉलिंग करा तो रहा है बट एक ओवर से ज़्यादा नहीं। पिछले मैच में भी सिर्फ एक ही ओवर कराया और उससे पिछले मैच में भी सिर्फ एक ही ओवर का जो है यहाँ से बॉलिंग कराई थी। जब बैटिंग नीचे कर रहा था तो ओवर ज़्यादा करा दिया था इसने। उसके बाद में यहाँ से मिचेल मार्श है, 60-24 का स्कोर रहा है, उससे पहले 10 टेन स्टीवन स्मिथ, याद है लास्ट मैच क्या बोला था आपको मैंने कि स्टीवन स्मिथ के ऊपर से भरोसा नहीं उठना चाहिए, एंड देखो रन इन्होंने 60 बना दिए। आज के लिए भी डेफिनेटली पिक कर सकते हो स्टीवन स्मिथ को। बाकी उसका जो मार्नस लबुशन है 0, पहला मैच बहुत अच्छा था लबुशन का, बाकी के दो मैचेस उतने खास नहीं गए। अब स्मॉल लीग के लिहाज से जब हम देखते हैं तो फिर हाँ ठीक है, छोड़ सकते हैं कहीं ना कहीं लबुशन को टीम से, बट मिनी जीएल जीएल में लेना मत भूलना, क्योंकि वो खिलाड़ी नहीं है जो भाई लगातार 3-4 मैचेस ऐसे बेकार चले जाए। एक ना एक मैच आपको फिर एक बढ़िया आता हुआ यहाँ से दिख जाएगा, चाहे फिर वो फोर्थ ओडीआई है, चाहे फिर वो यहाँ से फिफ्थ ओडीआई है। आ, बाकी एलेक्स कैरी अच्छा कर रहा है विकेट कीपर सेक्शन में, फिलहाल के लिए मानता हूँ कि अब एलेक्स कैरी को कहीं ना कहीं पिक कर सकते हैं, क्योंकि सोल्ट उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं दिख रहा है। जेमी स्मिथ डिसेंट ऑप्शन है बट थोड़ा सा रिस्की बनता है, तो जो विकेट कीपर सेक्शन में सेफ ऑप्शन रहेगा ना वो एलेक्स कैरी ही बनता है। दो मैचेस काफी अच्छे गए हैं, 77 एंड 74। उसके बाद में है ग्लेन मैक्सवेल, ये बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगा। मैक्सवेल शॉर्ट से एटलीस्ट थोड़े से ज़्यादा ओवर डालता है, बहुत ज़्यादा ये भी नहीं डाल रहा है कि बस 7-8, 3-4 ओवर के तकरीबन ही आ रहे हैं, बट हाँ डेफिनेटली बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगा, तो इंपॉर्टेंट तो बनता है टीम में पिक करने के लिए। नेक्स्ट अगर बात की जाए एरन हार्डी डिफरेंशियल जाने के लिए, स्मॉल लीग में स्टिल हार्डी अपना इतना कॉमन पिक नहीं रहेगा, अगर जाते हो तो थोड़ा अलग हटके रहोगे। बाकी जीएल मिनी जीएल में डेफिनेटली ट्राई करना। बैटिंग प्लस बॉलिंग फिलहाल के लिए देखो एरन हार्डी भाई दोनों कर सकता है। हार्डी तक बैटिंग आ गई तो वो 44 और 23 रन से ऊपर भी बना सकता है। आ, बाकी मिचेल स्टार्क है, आई थिंक आज के लिए मिचेल स्टार्क डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, और अगर रिस्क लेना है तो कहीं ना कहीं सीबीसी भी कर सकते हो, क्योंकि इस पिच पर भाई ऐसा है, आपको पता है लॉर्ड्स का मैदान है यार, पेसर्स अपने आप ही यहाँ पर बढ़िया करते हैं। आ, बाकी एडम जैम्पा है। अब स्पिनर्स में राशिद या जैम्पा, आई थिंक किसी एक को ही लेना, आ, बहुत ज़्यादा दोनों स्पिनर्स के पीछे भागने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहेगी। बाकी हेजलवुड है, डेफिनेटली इंपॉर्टेंट बन सकता है, बिल्कुल आप अगर ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। अब यहाँ से एक चीज़ है, ग्रीन को खिलाएंगे कि नहीं खिलाएंगे ये, ठीक है। कैमरन ग्रीन ने लास्ट मैच काफ़ी बढ़िया किया, 42 रन 0 विकेट, हालांकि उसने पहले भी अच्छा ही किया था जब इसको बाहर बैठा दिया गया था, 32 रन उस मैच में बनाए थे, बट स्टिल बाहर बैठे बैठा गया बैठा दिया गया था। क्या हो रहा है आज के लिए। आ, तो ग्रीन यहाँ से अगर खेलता है तो भाई डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो भी बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगा। बट ग्रीन अगर आता है और बाकी सब खिलाड़ी भी यहाँ से आते हैं तो उस केस में होगा क्या, या तो मेरे को लगता है एरन हार्डी यहाँ से जाने वाला है या फिर कोई ना कोई बैट्समैन में से बाहर बैठने वाला है, ठीक है। तो वो एक चीज़ रहेगी। बाकी उसके अलावा बेन डार्सियस है, सीन एबट है, लास्ट मैच में ज़्यादा कुछ खास इन दोनों ने किया नहीं, चांसेस कम ही रहेंगे खेलने के। बाकी उसके बाद में इंग्लिश है, आ, आ, क्या बोलते हैं, जैक फ्रेजर मैगर्क और यहाँ से कूपर कोनोली भी देखने को मिल जाते हैं इनके बेंच में। तो यह है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से भाई जो पूरी बेंच रहती है। अब अगर बात करें इंग्लैंड टीम की तो वहां से फिर आपको एक ऑफर की बात तो कर लूँ पहले मैं, इंग्लैंड टीम पर कहाँ पहुँच रहे हो। तो आप देखो ऐसा है कि भाई सबसे पहले आपको जाना है My11Circle डाउनलोड कर लेना है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा क्योंकि ऑफर है वहीं पर, ठीक है। तो वो सबसे पहले डाउनलोड करना जरूरी है। अब वहाँ पर आप मेगा ग्रैंड लीग जब ज्वाइन करोगे तो ऐसा आपके लिए एक ज़बरदस्त ऑफर ये है कि आप एक ही रुपये में जो है पाँच पाँच टीम लगा सकते हो और जो प्राइस आपके पास में जीतने का रहेगा, मतलब ऐसा नहीं कि आपको पचास पचास सौ सौ रुपये एंटर फीस देनी है, एक ही रुपये में आप पाँच टीम लगा सकते हो और जो प्राइस रहेगा जीतने के लिए वो है यहाँ से एस यू वी गाड़ी और भी साथ साथ कैश प्राइजेस भी है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं विन करने के लिए। तो इसी वजह से ये इम्पोर्टेंट है ऑफर, इस वजह से इम्पोर्टेंट नहीं है कि भाई एक रुपये में चलो पांच टीम लगा रहे हो और ठीक है लगा देंगे, बट उसके लगाने के बाद में जीत क्या रहे हो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना। और साथ ही साथ यहाँ पर आपके लिए बीस परसेंट का एक्स्ट्रा कैश भी है जो अपना पहला deposit करोगे तो कर लेना। डिस्क्रिप्शन में ही आपको एक कोड दिया हुआ है, बस उसका ज़रूर यूज़ करना है, क्योंकि अगर वो यूज़ नहीं किया तो फिर नहीं मिलेगा बीस परसेंट। और जिनको नहीं समझ में आया क्या बीस परसेंट है, मान लो आप हज़ार रुपये deposit करते हो तो आपके बैंक से तो ऑब्वियसली हज़ार रुपये कटेंगे, बट आपके वॉलेट में आएंगे बारह सौ रुपये। क्यों? बीस परसेंट बढ़कर हज़ार का बीस परसेंट दो सौ रुपये, तो आपके वॉलेट में पहुँचेंगे बारह सौ रुपये, हज़ार प्लस दो सौ, ठीक है। मतलब इस तरीके से आप जितना भी deposit करते हो उसका बीस परसेंट आपको मिलने वाला है और साथ साथ पंद्रह सौ रुपये का कैश बोनस भी मिलेगा, ठीक है। बात सिर्फ वहीं तक नहीं रुक जाती है, ये भी मिलेगा, ठीक है। तो मिस नहीं करना है, फटाफट से जाके डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा लिंक। बाकी अगर बात की जाए इंग्लैंड टीम की तो भाई इधर से तो एक ही चेंज हो रहा है अभी फिलहाल के लिए, ये कभी जोफ्रा आर्चर कभी ओली स्टोन, कभी जोफ्रा आर्चर कभी ओली स्टोन, वही चल रहा है इनका। पहले मैच में आर्चर खेला, दूसरे में स्टोन खेला, तीसरे में फिर आर्चर को बुला लिया गया। बाकी यहाँ से इंग्लैंड की टीम से चेंजेस की उम्मीद रहेगी नहीं, क्योंकि अगर इनके पास में आप बेंच प्लेयर देखोगे ना आ, तो रीस टॉपले है जो ज़्यादा अच्छी फॉर्म में नहीं है, जॉर्डन कॉक्स है, जॉन टर्नर है। टर्नर में भी मौका मिल सकता है, बट दिक्कत ये खिलाएंगे किसकी जगह पर, क्योंकि अभी के लिए पोर्ट्स ठीक बॉलिंग कर रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा यहाँ से बात की जाए तो ब्रैडन कार्स विकेट निकाल रहे हैं, तो फिर दिक्कत ये टर्नर को खिलाएगा। पोर्ट्स ने लास्ट मैच विकेट नहीं लिया, अगर उसकी जगह पर खिलाना चाहे तो एक ऑप्शन जरूर है। बाकी उससे पहले पोर्ट्स के नाम भी विकेट थे।
अब ओवरऑल अगर बात की जाए, फिल सॉल्ट उतना कुछ खास अभी फिलहाल के लिए करता हुआ दिख नहीं रहा है। मिनी जीएल जीएल से मिस मत करना, टीम में जरूर रख लेना, ऐसा नहीं कि सब टीम में पिक नहीं करोगे। स्मॉल लीग में अगर लेना चाहो तो ले लो, बट आई थिंक कि फिलहाल के लिए कैरी ज़्यादा बैटिंग, अच्छी बैटिंग कर रहा है तो कैरी डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट पिक बनेगा। बेन डकेट यहाँ से लास्ट मैच अच्छा नहीं किया, बट ये वो खिलाड़ी है जिसको मिस आउट नहीं कर सकते बेन डकेट, क्योंकि भाई अगर इंग्लैंड जीतती है ना तो चांसेस है कि बेन डकेट हुआ, ब्रूक हुआ, ये दोनों खिलाड़ी आपको बढ़िया करते हुए दिखे। तो यहाँ से Ben Duckett I think important बनता है। विल जैक्स लास्ट मैच काफ़ी बेहतर किया है, इस मैच में अगर पिक करना चाहो तो कर सकते हो। बैटिंग प्लस बॉलिंग ये भी करेगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से ब्रूक है। अब ब्रूक की तरफ से आपको पता है या तो बहुत अच्छे पॉइंट्स आते हैं या फिर बिल्कुल ही नहीं आते हैं, वो वाला हाल रहता है ब्रूक का। तो या तो बहुत अच्छे या बिल्कुल नहीं, बीच वाला ऑप्शन ही नहीं है ब्रूक के पास में। आ, बाकी उसके बाद में जैमी स्मिथ है, रन बनाए इन्होंने सात। उसके बाद में लियम लिविंगस्टन है, बैटिंग प्लस बॉलिंग ये भी करने वाला है, तो तैंतीस रन एक विकेट लास्ट मैच में लिविंगस्टन की तरफ से था। बाकी जैकब बेथल, अब जैसे एरन हार्डी डिफरेंशियल है वैसे ही जैकब बेथल भी डिफरेंशियल है, तो मिनी जीएल जीएल में बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि पहले मैच में भाई पैंतीस रन एक विकेट, दूसरे में पच्चीस रन दो विकेट, तीसरे में भी इवन बॉलिंग करते हुए एक विकेट निकाल दिया। बैटिंग आ जाती है तो चांसेस थे कि मैं बीस पच्चीस में भी बना भी देता। बाकी ब्रैडन कार्स है, विकेट अभी तक देखने को मिल रहा है। आई थिंक ये एक पेस बॉलर है जो इंग्लैंड की तरफ से अच्छा कर सकता है। ब्रैडन कार्स है, मैथ्यू पॉट्स किसी एक के साथ में जा सकते हो, और सेकंड फिर आप यहाँ से आदिल राशिद या आर्चर में से किसी एक को ले सकते हो, जिसमें डेफिनेटली अब ये लॉर्ड्स का मैदान है तो आर्चर ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो बनता है। इवन राशिद का कोई रिकॉर्ड भी उतना बेहतर है नहीं इस ग्राउंड पर जिसके बेसिस पर पिक किया जाए राशिद को। बाकी उसके अलावा यहाँ से बेंच में ओली स्टोन है, जिन्होंने तो भाई एक विकेट निकाला जब खेले थे। आ, बाकी टॉपले ज़्यादा अच्छी फॉर्म में नहीं है, कोक्स है और यहाँ से जॉन टर्नर है। अब टर्नर अगर खेले तो आई थिंक फिर आप आ, मिनी जेल या ग्रैंड लीग में तो डेफिनेटली उसके ऊपर रिस्क ले सकते हो। स्मॉल लीग में अगर मैनेज कर पाओ तो रख लो, ना तो छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है। उसके अलावा 58 मैचेस इंग्लैंड इस ग्राउंड पर खेल चुकी है, जिसमें उन्होंने 28 जीते हैं, 27 हारे हैं और इवन दो मैचेस उनके टाई भी रहे, एक मैच उनका नो रिजल्ट भी है। ऑस्ट्रेलिया की बात करूं, उनका रिकॉर्ड इवन इंग्लैंड से ज़्यादा बेहतर है इस ग्राउंड पर। 22 में से ऑस्ट्रेलिया ने 14 मैचेस ग्राउंड पर जीते हैं, सात मैचेस हारे भी हैं और एक मैच ऐसा है जो उनका नो रिजल्ट रहा था। उसके अलावा अगर रनों की बात की जाए तो भाई इंग्लैंड के प्लेयर तो आपको देखने को मिलते नहीं क्योंकि सारे नए नए से हैं। बट स्टीवन स्मिथ इस ग्राउंड पर पांच मैच खेला, रन बनाए एक सौ छत्तीस, सत्ताईस के एवरेज है। तो स्मिथ का रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है इस ग्राउंड के हिसाब से, तो टीम में रख सकते हो, सीवीसी के लिए मत जाना। बाकी एलेक्स कैरी है दो मैच में एक सौ नौ और मिचेल मार्श ने इस ग्राउंड पर एक ही मैच खेला है जिसमें उसने सिक्सटी फोर रन बनाए थे। विकेट्स की बात की जाए तो सरप्राइजिंगली बट यहाँ से सॉरी यस मिचेल मार्श नहीं, मिचेल स्टार्क आएगा। मिचेल स्टार्क ने तीन मैच में दस विकेट निकाले हुए हैं। रीस टॉपले की बात की जाए दो मैच में छह विकेट है और राशिद के नाम इस ग्राउंड पर सात मैच में छह विकेट है, तो गलती से मिचेल मार्श लिख दिया, बट स्टार्क का रिकॉर्ड इस ग्राउंड पर काफ़ी बेहतर है। उसके अलावा बात करें head to head matches, 159 matches हो चुके हैं, 64 जीते हैं इंग्लैंड ने, 90 जीते हैं ऑस्ट्रेलिया की टीम ने। तीन मैच नो रिजल्ट है, दो मैच यहाँ से टाई भी रह चुके हैं, तो ऑब्वियसली वैसे ऑस्ट्रेलिया ज़्यादा आगे है और ऑस्ट्रेलिया ही फेवरेट्स रहेगी इस मैच को विन करने के लिए भी।
आ, बाकी उसके अलावा रनों की बात की जाए तो स्मिथ 37 का एवरेज, 37 मैचेस में 1199 रन है, एक और बनाते ही 1200 हो जाएंगे। ग्लेन मैक्सवेल 24 मैच में 897 रन है, 39 के एवरेज के साथ में। ट्रेविस हेड 16 मैच में 829, 59 के एवरेज के साथ में। और उसके बाद में है मिचेल मार्श 20 मैच 658, 34 का एवरेज है। एलेक्स कैरी 13 मैच 497, 49 के एवरेज के साथ में। मार्नस लबुशन 10 मैच में 326, 40 का एवरेज इनका भी है। और हैरी ब्रूक ने 3 मैच में 153 बनाए हैं, जिसमें एक पारी 110 रन की है और एवरेज आ जाता है 63.50 का, ठीक है। आ, उसके बाद में अगर बॉलिंग की बात करें तो फिर राशिद ऑब्वियसली सबसे ऊपर है, उनतीस इनिंग उनचास विकेट है। मिचेल स्टार्क के नाम 24 इनिंग में भाई 43 विकेट, जैम्पा 14 इनिंग में 30 विकेट निकाले हुए हैं। हेजलवुड की बात की जाए 16 मैच में 21 विकेट है, मिचेल मार्श 18 इनिंग में 19 विकेट है, ग्लेन मैक्सवेल 22 मैचेस 17 विकेट और आर्चर है 7 मैच में 12 विकेट के साथ में। तो ये जाती है बात जो अपने आज के लिए हेड टू हेड लीडर्स रहते हैं बैटिंग एंड बॉलिंग सेक्शन से। उसके बाद में आते हैं वही अपनी टीम के ऊपर। टीम की बात करें तो यहाँ से अपनी My11Circle की टीम, और अगर My11Circle पर आपने अभी तक उस ऑफर का फायदा नहीं उठाया जो मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि भाई आप 5 टीम लगा सकते हो भी सिर्फ 1 रुपये में, तो जल्दी जाके डाउनलोड कर लेना और लगा लेना, ठीक है। और साथ साथ 20% का एक्स्ट्रा कैश भी आपको मिल सकता है आपके पहले deposit पर, तो उसके लिए कोड लगेगा, वो डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। बट हाँ, पहले deposit 20% एक्स्ट्रा कैश है ना, फायदे के बाद। देखो बात की जाए विकेट कीपर की, कैरी को पिक किया हुआ है। उसके बाद में बैटर सेक्शन में स्मिथ है, बेन डकेट है, आ, उसके बाद में ट्रेविस हेड और हैरी ब्रूक को पिक किया हुआ है। Livingstone, Glenn Maxwell, Matthew Short, Mitchell Starc, Jofra Archer, Brydon Carse. Captain किया हुआ है मैंने यहाँ से मिचेल स्टार्क को, वाइस कैप्टन किया है ट्रेविस हेड को। बाकी आपको पता है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए इस मैच में अच्छे ऑप्शंस भी हैं। रिस्क लेना हो तो हैरी ब्रूक है, सेफ जाना हो तो लिविंगस्टन हो गया, मैक्सवेल हो गया, ठीक है, and even Steven Smith and Travis Head, ये कुछ अच्छे ऑप्शन है। बट मैं फिलहाल के लिए थोड़ा रिस्क ले रहा हूँ मिचेल स्टार्क के साथ में, चूँकि पिच काफ़ी बेहतर है पेसर्स के लिए और वाइस कैप्टन किया ट्रेविस हेड को। तो ये जाती है फिलहाल के लिए भाई टीम एंड सारी चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो फटाफट से वो भी कर लो, और हाँ Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन कर लेना जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।